Hello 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 बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हो आप सभी बच्चे? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का आपके अपनी यूट्यूब चैनल के ऊपर जिसका नाम है physicsman. मैं सबसे पहले तो ये उम्मीद करता हूं कि आप सारे के सारे बच्चे एकदम स्वस्थ होंगे, एकदम सेफ होंगे, एकदम मस्त होंगे और कहीं ना कहीं पढ़ाई लिखाई जो आपकी चल रही है, नीट और JEE की जो स्ट्रगल आपकी चल रही है, उसको आप एंजॉय कर रहे होंगे। एंजॉय करना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये जो हमारा सिलसिला है जिसमें मैं आपको एक सीक्वेंस के अंदर लेक्चर्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ, खासकर इस बात को ध्यान में रखते हुए कि बच्चे ना केवल Physics को समझें, Physics तो उनको बहुत अलग जगह से भी समझ में आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब वो खुद न्यूमेरिकल सॉल्व करें, जब वो खुद प्रॉब्लम सॉल्व करें, तो उनसे मेजॉरिटी ऑफ प्रॉब्लम सॉल्व होने लग जाए। इसी से उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और इसी से उनको पढ़ाई करने में, कम से कम Physics को पढ़ने के अंदर मजा आएगा। जब अपन प्रॉब्लम सॉल्व करने लग जाते हैं ना, जब अपना कॉन्फिडेंस बढ़ता है, अपने आप उस काम को करने के अंदर मजा आने लगता है। तो ये मेरा फोकस है इन लेक्चर्स को बनाने का, और ये आपको कहीं ना कहीं अगर आप मेरे लेक्चर्स देख रहे हो तो महसूस भी होने लगा होगा कि हमारी अप्रोच बहुत डिफरेंट है। एक तो इस अप्रोच में समय बहुत कम लगता है, मतलब मैं आपको जिस तरीके से पढ़ा रहा हूँ, आप देख रहे हो ना तो मेरे लेक्चर्स लंबे लंबे हैं, ना आपको ज़्यादा लेक्चर्स मिल रहे हैं, बट फिर भी जो कंप्लीशन आपको फील होता है, जो कॉन्फिडेंस आपको फील होता है, जो न्यूमेरिकल्स करने की एबिलिटी आपकी डेवलप होती है, वो बहुत ज़्यादा होती है। ये आपने कंपैरिजन किया होगा, खासकर जो ड्रॉपर्स हैं उनके जो कमेंट्स आते हैं मेरे पास में, उनको तो देख के मुझे यही लगता है। ठीक है, तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। <clears throat> एक और लेक्चर स्टार्ट करते हैं, chapter number five, Newton's laws of motion. मैं पिछले लेक्चर्स के अंदर चैप्टर फोर ही लिख रहा था, मैं भूल गया था इसको चेंज करना, आज मैंने इसको चेंज किया है। So this is your lecture number three. इससे पहले एक स्पेशल लेक्चर भी था जो कि मैंने वेबसाइट के ऊपर डाला था, जिसमें मैंने variable mass system, rocket propulsion, Newton's third law of motion, इनके बारे में बात करी थी, जो कि थोड़ी सी कंसेप्चुअल चीजें हैं। यूट्यूब के ऊपर डालता तो बच्चे थोड़ा सा मतलब वो है ना कि ऐसे वीडियोस को देखना प्रीफर नहीं करते। तो ऐसी जो सीरियस चीजें होती है, जो सिर्फ और सिर्फ सीरियस बच्चों तक ही जानी चाहिए, जो सीरियस बच्चे ही जिसकी तवज्जो कर सकते हैं, वो मैं वेबसाइट के ऊपर प्रोवाइड करवाता हूँ। सो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है सब कुछ, आप उसको एक बार जरूर देख लेना, ठीक है ना। अब सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं कि आज के लेक्चर में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। <clears throat> तो आज हम सबसे पहले तो मैकेनिक्स के अंदर जो डिफरेंट Forces यूज होते हैं उनके बारे में जानेंगे, क्योंकि जब भी हम मैकेनिक्स की कोई प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे ना तो हमें कोई देगा नहीं force, हमें गिवन सिचुएशन से फिगर आउट करना पड़ेगा कि कौन-कौन से Forces लग रहे हैं उस सिचुएशन में, ठीक है ना। तो एक तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फिर हम लोग इक्विलिब्रियम ऑफ Forces की बात करेंगे, that is nothing but law of inertia. मैंने कीवर्ड बताया था इक्विलिब्रियम, तो एक बार वापस से रिविजिट करेंगे अपने law of inertia को, but with the understanding of different forces. आज से पहले हमें नहीं पता था, उस टाइम पर मैंने Forces खुद ने दे दिए थे आपको जब मैंने law of inertia पढ़ाया था। अब Forces भी आप रिकॉग्नाइज करोगे तो और मजा आएगा आपको, ठीक है। फिर हम शूडो Forces के बारे में बात करेंगे, मतलब ये Physics का भूत है, मतलब Physics में भी भूत पाए जाते हैं सर। हाँ, ये एक ऐसा force है जो कि सच में एग्जिस्ट नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ आप इसको एक्सपीरियंस करते हो। तो भूतों के बारे में भी तो ऐसा ही होता है ना कि असली में तो एग्जिस्ट करते नहीं है, बट हमें बस केवल और केवल उनका एहसास होता है। तो वैसा ही कुछ शूडो force है, तो इसकी पूरी कहानी समझेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा चांसेस है शूडो force के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाने के, ठीक है ना। एंड ऑब्वियसली अगर आप मेरी क्लास के अंदर हो तो आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो कि ढेर सारे एग्जाम्पल्स होंगे, बिना एग्जाम्पल्स के तो मैं बात ही नहीं करता, ठीक है ना। तो ढेर सारे एग्जाम्पल्स होंगे और इन एग्जाम्पल्स के थ्रू हम लोग ये सारी की सारी चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो ये हमारा आज का एजेंडा रहने वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। एक चीज जो बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर, आ, मतलब बहुत सारे बच्चे क्या हो रहा है, देखो अपना जो चैनल है वो भी धीरे धीरे ग्रो कर रहा है, तो बहुत सारे नए बच्चे जुड़ते हैं चैनल से, बच्चों को लेक्चर पसंद आता है। फिर उसके बाद में बच्चे क्या करते हैं, बच्चे बोलते हैं कि सर हमें ये बताओ कि ये सारे के सारे लेक्चर्स कहाँ पर मिल जाएंगे, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर तो बिखर जाता है ना सब कुछ इधर उधर, ऑल्दो मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है फिर भी। तो सारे के सारे लेक्चर्स हो गए, मेरे लेक्चर्स की PDF हो गई, क्योंकि मैं बहुत साफ साफ लिखता हूँ तो बच्चों को नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, हालांकि नोट्स बनाने चाहिए। DPPs हो गई, DPPs का सोल्यूशन हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि सिलेक्शन के लिए नेसेसरी है। अगर आप सच में मेरे ऊपर डिपेंड होके अपनी Physics को तैयार करना चाहते हो फॉर नीट एंड JEE, तो you should visit my website www.physicsman.in। इस वेबसाइट पर आपको बहुत प्यारे अरेंज्ड मैनर के अंदर मेरा सारा का सारा कंटेंट जो इस बार मैं बच्चों के लिए बना रहा हूँ वो एक्सेस करने का मौका मिलेगा, ठीक है ना। तो in case you don't know about this website, थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं हर लेक्चर के अंदर देता हूँ इस वेबसाइट का, ताकि बच्चों को इसके बारे में पता चले, ठीक है। <clears throat> चलो शुरू करते हैं आज का lecture, forces in mechanics for smooth surfaces. तो सबसे पहली बात, तो अभी हम जिन सरफेसेस की बात करेंगे वो स्मूथ है, मतलब we will not talk about friction. अभी हम friction के बारे में बात नहीं करेंगे। तो अपार्ट फ्रॉम friction जो कि हमेशा प्रेजेंट रहता है, हम आइडियल सिनेरियो ले रहे हैं कि भाई साहब अभी friction नहीं है, हम स्मूथ सरफेसेस की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अपार्ट फ्रॉम friction और कौन कौन से Forces मैकेनिक्स के अंदर हमें यूज करने पड़ते हैं या for the given situation present होते हैं, ये हम यहाँ पर देखेंगे, रिकॉग्नाइज करना सीखेंगे, उनकी वैल्यू कितनी होती है, उनका मैग्नीट्यूड कितना होता है, उनकी डायरेक्शन कैसे फिगर आउट करी जाती है, everything in detail we will talk about, right. तो सबसे पहले तो मैकेनिक्स का मतलब क्या होता है? मैकेनिक्स का मतलब होता है कि आप डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की जो मशीनरी है, है ना, उसको समझना चाहते हो कि मतलब कैसे वो मूव कर रहे हैं, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स किस तरीके से मूव कर रहे हैं। तो हम फॉर एन एग्जाम्पल एक सिचुएशन ले लेते हैं, एक सिचुएशन ले लेते हैं कि जैसे मान लो, एक सेकेंड, ये भी चालू हो जाता है, ठीक है। तो ये एक प्लैंक है, ठीक है, या इंक्लाइंड प्लेन है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है। और इस इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर, ठीक है, छोटी छोटी चीजें मैं बताता जाऊंगा, आप समझते चलते जाना, ठीक है। तो ये एक इंक्लाइंड प्लेन है और ये फिक्स है, ये फिक्स है, ये कहीं नहीं मूव कर सकता, ठीक है ना। तो ये फिक्स है यहाँ पर, तो फिक्स होने को मैं इस तरीके से शो कर देता हूँ, फिक्स है, ठीक है, फिक्स ऑन ग्राउंड, ये कहीं नहीं मूव हो सकता, ठीक है। और इसके ऊपर इस तरीके से यहां पर एक स्प्रिंग लगी हुई है, इस जगह पर यहां पर एक स्प्रिंग लगी हुई है, तो यहां पर एक स्प्रिंग हो गई। अच्छा, हर स्प्रिंग की एक प्रॉपर्टी होती है जिसको अपन बोलते हैं स्प्रिंग कांस्टेंट। जैसे हर ब्लॉक की एक प्रॉपर्टी होती है जिसको अपन बोलते हैं मास। जब भी आपको ब्लॉक गिवन होगा उसका मास गिवन होगा, तो इसी तरीके से जब भी आपको स्प्रिंग गिवन होगी उसका स्प्रिंग कांस्टेंट गिवन होगा। तो यहां पर जो मैंने लिखा है ना के, ये क्या है, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट, ठीक है। फिर क्या करा आपने, फिर यहां पर आपने बांध रखा है एक ब्लॉक, तो इस तरीके से एक ब्लॉक आपने बांध रखा है, ठीक है। और इसका मास आपने ले रखा है, फॉर एग्जांपल जैसे के आपने ले लिया कितना, हंड्रेड ले लिया, और ये जो ब्लॉक है इसका मास आपने ले लिया फाइव किलोग्राम, फाइव किलोग्राम आपने इसका मास ले लिया, ठीक। और फिर यहां से एक रस्सी आपने बांध रखी है, यहां से एक रस्सी आपने बांध रखी है इस तरीके से, और ये जो रस्सी है इसको आप टाइट रखना चाहते हो, ठीक है, तो टाइट रखने के लिए आपने दूसरी तरफ भी एक ब्लॉक बांध रखा है, यहाँ पर थोड़ा हैवियर ब्लॉक है, लेट से यहाँ पर अपनों ने जो ब्लॉक बांध रखा है वो है हमारा टेन किलोग्राम का ब्लॉक। कितना, टेन किलोग्राम का ब्लॉक है। इस तरीके से आपको एक सिचुएशन दी हुई है। तो आप ही बोलोगे सर अभी तो आपने Forces के बारे में बताया ही नहीं, पहले ही आपने एक खतरनाक सी सिचुएशन बना दी और इसमें भी सारी चीजें आ गई, इसमें स्ट्रिंग भी आ गई, इसमें pulley भी आ गई, इसमें स्प्रिंग भी आ गई, और इसमें आपका इंक्लाइंड प्लेन भी आ गया। मतलब सारी चीजें जो पॉसिबल हो सकती है मैकेनिक्स के अंदर वो सब आपने इस एग्जाम्पल के अंदर ले ली। So that is the beauty of this approach. मतलब आपको मैं ये रियलाइज करवाना चाहता हूं कि देखो जो चीज तुम्हें डिफिकल्ट लगती है एट अ ग्लैंस, वो एक्चुअल में तुम एक सीक्वेंस के अंदर, मेरी जो अप्रोच है उसके अंदर जब आप उसको फिगर आउट करने की कोशिश करते हो तो that becomes very easy. And ऐसा होगा at the end of this lecture you will see कि आप मुझे धन्यवाद दोगे कि यार सर थैंक्स, आपने इस तरीके की प्रॉब्लम से शुरुआत करी और हमें स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को रिकॉग्नाइज करना और चीज़ों को अप्लाई करना सिखाया। That you will say for sure, ये मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ, ठीक है ना। बट एट द सेम टाइम आपको पेशेंस रखना पड़ेगा आज के इस लेक्चर के अंदर, ठीक है ना। हम बहुत गहराई तक जाके बातें करेंगे हर एक force के बारे में, and for that you need a little bit of patience, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर जनता से मैं एक्सपेक्ट नहीं करता, बट कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो ढंग से पढ़ रहे हैं उनको मजा आएगा इस लेक्चर को देखने के अंदर, काफी सारी चीजें उनको समझ में आएगी, ठीक है। तो अब ये सिचुएशन हमें दे रखी है। अब नोटिस करो <clears throat> ये जो सिचुएशन हमें दे रखी है इसमें हमें कहीं भी मेंशन नहीं कर रखा कि किस ब्लॉक के ऊपर कौन-कौन से Forces लग रहे हैं। अब Forces को रिकॉग्नाइज करना भी हमारा काम है, Forces को रिकॉग्नाइज करना भी हमारा काम है, ठीक है। हम रिकॉग्नाइज करेंगे कि कौन-कौन से Forces लग सकते हैं। तो जो पहला force आपको हमेशा लगता हुआ नजर आएगा, first force that you will see always present, हमेशा प्रेजेंट रहता है जो, ठीक है ना, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूं, that is known as gravitational pull. उसको अपन क्या कहते हैं? ग्रेविटेशनल पुल कहते हैं। ये तो इसका टेक्निकल नेम हो गया, ठीक है भाई, कि हर ऑब्जेक्ट को धरती मां अपने सेंटर की तरफ खींच रही है because of gravity, that is known as gravitational pull. और जनरल लैंग्वेज के अंदर इसको बोला जाता है वेट। जनरल लैंग्वेज के अंदर इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है वेट। ये force आप देखोगे हमेशा प्रेजेंट होगा अगर आप अर्थ के ऊपर मैकेनिक्स की बात कर रहे हो तो, ठीक है। नॉर्मली अपन अर्थ के ऊपर ही बात करते हैं तो ये हमेशा प्रेजेंट होगा, ठीक है। अच्छा सर, अगर ये force प्रेजेंट होगा तो क्योंकि force वेक्टर क्वांटिटी है तो इसके बारे में दो बातें हमें बता दो, हमारा काम चल जाएगा। सबसे पहली चीज कि सर इस force का मैग्नीट्यूड कितना होगा। अगर मान लो ये force प्रेजेंट ही है तो हमें तो बस ये बता दो कि किसी भी ब्लॉक के ऊपर जो वेट लग रहा होगा उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा। बड़ा आसान है, आपको सीधा सीधा क्या करना है, उस ब्लॉक के मास को मल्टीप्लाई कर देना है किससे, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन से। किससे? ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन से आपको मल्टीप्लाई कर देना है। यानी कि जब भी आप वेट का मैग्नीट्यूड लोगे तो वो हमेशा किसके बराबर आएगा, m मल्टीप्लाइड बाय जी आएगा। आगे जाके आप देखोगे कि फिलहाल तो g हम कांस्टेंट लेते हैं, बट बहुत सारी सिचुएशन ऐसी होगी जहां पर आपका g चेंज होगा, तब अपन g इफेक्टिव लेने लग जाएंगे। That I will also explain in later lectures, बाद वाले लेक्चर्स के अंदर मैं आपको समझाऊंगा ये वाली चीज भी, ठीक है ना। अभी आप इसकी चिंता मत करो, ठीक है सर। मैग्नीट्यूड के बारे में तो आपने बता दिया, बहुत अच्छी बात है। अब आप हमें इसकी डायरेक्शन भी बता दो। तो इसकी जो डायरेक्शन है वो भी फिक्स होती है, इसकी जो डायरेक्शन है वो भी फिक्स होती है। तो वैसे तो अगर अपन बिगर पर्सपेक्टिव में देखें तो वैसे तो डायरेक्शन होती है towards, towards centre of the planet, centre of the प्लेनेट, है ना। वैसे तो ये डायरेक्शन ये होती है एक्चुअल में, लेकिन अब हम बहुत बड़े पर्सपेक्टिव में देखेंगे तब तो हमें प्लेनेट का सेंटर दिखाई देगा, अदरवाइज कहाँ दिखाई देगा? यहाँ पे थोड़ी ना दिखाई दे रहा है तुम्हें कि अर्थ का सेंटर कहाँ पर है, ठीक है। तो जहाँ पर भी हम खड़े हैं पक्का उससे डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा। तो जनरली, जनरली ये जो डायरेक्शन होती है वो कैसी होती है? जनरली ये जो डायरेक्शन होती है ये डाउनवर्ड्स होती है, डाउनवर्ड्स, ठीक है। अगर मान लो आपको डायग्राम के अंदर प्लेनेट भी दिखा रखा है तो फिर आपको ध्यान रखना है कि हमें डाउनवर्ड्स नहीं, फिर, फिर प्लेनेट के सेंटर की तरफ लगाना है वेट को। ये बच्चे भूल जाते हैं, ठीक है, इसलिए मैं दोनों चीजें यहाँ पर आपको लिखवा रहा हूं। तो चलो यहाँ पर हमारे पास में दो ब्लॉक है, एक फाइव किलोग्राम वाला ब्लॉक है और एक टेन किलोग्राम वाला ब्लॉक है, ठीक है। तो हम सबसे पहले तो ये देखते हैं कि इन दोनों के ऊपर जो वेट लग रहा होगा वो कितना कितना होगा। तो इस वाले ब्लॉक के ऊपर भी वेट लग रहा होगा डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर, कितना वेट लग रहा होगा इसके ऊपर, तो इसका वेट हो जाएगा ten multiplied by gravitational acceleration, तो इसका वेट हो जाएगा टेन मल्टीप्लाइड बाय जी, यानी कि लगभग हंड्रेड न्यूटन इसका वेट हो जाएगा। हंड्रेड न्यूटन इसके ऊपर वेट काम कर रहा होगा। और इसी प्रकार से ये वाला जो ब्लॉक है इसके ऊपर भी वेट काम कर रहा होगा, इसका भी मास हमें दे रखा है, कितना वेट काम करेगा इसके ऊपर, तो इसके ऊपर जो वेट काम करेगा वो हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाइड बाय जी, तो लगभग फिफ्टी न्यूटन का वेट जो है वो इसके ऊपर काम करेगा। तो जितने भी ब्लॉक्स हमारे पास में हैं और जिन जिन का भी मास हमें गिवन है, हम तुरंत पता लगा सकते हैं कि उनके ऊपर कितना ग्रेविटेशनल पुल काम कर रहा है और किस डायरेक्शन के अंदर काम कर रहा है। पहला force हमेशा हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं इसको, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गई हमारी पहली चीज, ठीक है। अब अपन बात करते हैं हमारे दूसरे force के बारे में, ठीक है, जो कि हमें अक्सर दिखाई देगा हमारे इस तरीके के सिचुएशंस के अंदर। तो दूसरा force जो है it is due to, it is due to spring, sorry string, जिससे तुमने इन दोनों ब्लॉक्स को बाँध रखा है, ठीक है। तो इसको अपन बोलते हैं tension in string. क्या बोलते हैं अपन इसको? इसको अपन बोलते हैं tension in, in string बोलते हैं। नॉर्मली हमारी जो स्ट्रिंग होती है वो आइडियल स्ट्रिंग होती है, अनटिल अनलेस उसके बारे में कुछ ना कहा जाए तो। आइडियल स्ट्रिंग जो होती है, ठीक है, उसके बारे में दो चीजें निश्चित होती है। एक तो वो मासलेस होती है, उसका खुद का कोई मास नहीं होता, इसलिए उसके वेट की हमें चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और दूसरा, वो इनस्ट्रेचेबल होती है, उसको स्ट्रेच नहीं किया जा सकता, इनस्ट्रेचेबल होती है, ठीक है ना। स्पेलिंग वगैरह अगर गलत हो तो आप करेक्ट कर लेना। इनस्ट्रेचेबल होती है, उसको स्ट्रेच नहीं किया जा सकता, उसकी लेंथ जो होती है वो हमेशा फिक्स्ड होती है। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, length is always, length is always fixed. आया सबको समझ में? तो ये हो गई आइडियल स्ट्रिंग। अक्सर आपको यही दी जाएगी। सर अगर स्ट्रिंग के अंदर भी मास हुआ तो फिर क्या करेंगे, मैं बताऊंगा तुम्हें, चिंता मत करो। बट फिलहाल के लिए अपन एक आइडियल केस के बारे में बात करते हैं कि जो हमें स्ट्रिंग गिवन है वो मासलेस है, इनस्ट्रेचेबल है, उसको स्ट्रेच नहीं किया जा सकता, उसकी लेंथ को वेरी नहीं किया जा सकता। तो अब आप देखोगे कि सर अगर लेंथ को चेंज नहीं किया जा सकता तो इस एंड पर भी एक ब्लॉक है, वो इसको नीचे खींचना चाह रहा है वेट की वजह से, और यहां पर भी एक ब्लॉक है, इस वेट का एक कंपोनेंट इस रस्सी को खींचना चाह रहा है, तो दोनों एंड्स पर आपकी रस्सी जो है वो टाइट हो रखी है। इसको अपन बोलते हैं टाइटेंड स्ट्रिंग, ठीक है, दोनों एंड्स पर टाइट है। तो ऐसी स्ट्रिंग के अंदर एक force डेवलप होता है दोनों एंड्स पर, और उसको अपन कहते हैं tension in string, उसको अपन कहते हैं tension in string. तो ये जो tension in string है, ठीक है, वैसे तो हर पॉइंट पर प्रोड्यूस होता है, वैसे तो हर पॉइंट पर प्रोड्यूस होता है, लेकिन हमें दोनों एंड्स पर दिखाना होता है, ठीक है। तो ये जो tension in string है ये प्राइमरीली हमें कहां पर दिखाना होता है, हमें एट बोथ दी एंड्स, कम से कम रस्सी के जो दोनों एंड्स हैं वहां पर हमें दिखाना होता है, वहां पर हमें दिखाना होता है, कम से कम दोनों एंड्स पर तो हमें दिखाना ही दिखाना है। Although it is produced everywhere in string, although it is it is it is produced at every point, at every point of string. तो हमारी स्ट्रिंग के हर पॉइंट पर आपको ये force प्रोड्यूस होता हुआ नजर आएगा, बट प्राइमरीली हम कहां पर दिखाते हैं, प्राइमरीली हम उसको दोनों एंड्स के ऊपर दिखाते हैं। ये चीज आई सबको समझ में? मैं बहुत प्रैक्टिकल बातें कर रहा हूं, ठीक है ना, पर आइडियल बातों के चक्करों में कई बार बहुत दूर चले जाते हैं। बताऊंगा एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, बट मेन चीज ध्यान रखो, ठीक। और हमेशा टेंशन force कब लगेगा, जब जब आपकी रस्सी टाइट है, ठीक है, टाइटेंड स्ट्रिंग होनी चाहिए आपकी, टाइट स्ट्रिंग होनी चाहिए, देना दोनों एंड्स पर आप खींच रखे उसको, तब जाके आपका टेंशन force लगेगा यहाँ पर, ठीक है। अब वही वाली बात कि सर चलो ठीक है टेंशन force लग रहा है, तो दो बातें हमें इसके बारे में बता दो कि एक तो इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा और दूसरा इसकी डायरेक्शन कितनी होगी, ठीक है ना। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके मैग्नीट्यूड के बारे में।
ठीक है, तो जैसे वेट का मैग्नीट्यूड फिक्स होता है वैसे टेंशन का मैग्नीट्यूड फिक्स नहीं होता। ये फिक्स नहीं होता, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन गिवन सिचुएशन। जो भी आपको सिचुएशन दी गई है ये उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो एक हिंट आपको मिल गया कि यार क्योंकि ये गिवन सिचुएशन पर डिपेंड करता है, इसका मतलब पक्का सवाल में ये पूछा जा सकता है, क्योंकि वेट तो पूछ के कोई फायदा नहीं है ना, वो तो फिक्स हो गया, वो तो हर कोई निकाल लेगा। ये चीज है जो कि सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करती है। तो पक्का सवालों के अंदर देखना, आप नोटिस करना, NLM के जो सवाल होते हैं ना उनमें tension in string बहुत पूछा जाता है। चलो ठीक है, चलो मैग्नीट्यूड की टेंशन खत्म। अब बात करते हैं डायरेक्शन की, ठीक है, कि सर डायरेक्शन कैसे होगी। ठीक है, तो पहले तो ये समझो कि टेंशन force असल में है क्या। टेंशन force क्या है कि आप अगर रस्सी को बहुत माइक्रो लेवल पर जाकर देखोगे तो रस्सी की दो लेयर्स जो कि आपस में कांटेक्ट में है, तुम जैसे ही रस्सी को खींचना चाह रहे हो तो ये जो दोनों लेयर्स के एटम हैं वो अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन से दूर चले जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे इनके बीच में किसी ने स्प्रिंग बांध रखी है और तुमने उस स्प्रिंग को खींच लिया। तो अब क्या होगा, अब क्योंकि इनकी इक्विलिब्रियम पोजीशन आपने छेड़ दी तो इनके अंदर रिस्टोरिंग force डेवलप होता है। वापस से जो एटम्स हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करके अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आने की कोशिश करते हैं। तो जब भी तुम दोनों एंड्स पर रस्सी को खींचोगे तो जो टेंशन force डेवलप होगा वो वापस से कैसा होगा, इनवर्ड्स होगा, वापस से रस्सी को अपनी ओरिजिनल पोजीशन में लाने की कोशिश करेगा। तो किसी भी पॉइंट पर जब आपको टेंशन फाइंड आउट करना हो ना, तो उस पॉइंट पर आप एक लेयर इमेजिन करना, इमेजिन करना कि वो लेयर जो है वो अपनी पोजीशन से दूर जा रही है जिस तरफ तुम रस्सी को खींचने की कोशिश कर रहे हो, और तुम्हें जस्ट उसके अपोजिट डायरेक्शन में टेंशन force को लगाना है। या फिर क्योंकि प्राइमरीली हमें दोनों एंड्स पर टेंशन force को लगाना होता है, तो उसके लिए तो एक वर्ड ध्यान रख लेना कि जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा कैसी होती है बेटा, वो हमेशा इनवर्ड्स होती है, इनवर्ड्स। ठीक है, ऐसा लगेगा जैसे रस्सी जो है वो वापस से सिकुड़ने का प्रयास कर रही है दोनों एंड्स पर। ठीक है, तो ये हो गई हमारे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन की बात। फिलहाल अपन आइडियल स्ट्रिंग की बात कर रहे हैं और उसके भी हर पॉइंट पर नहीं, कम से कम जो दोनों एंड्स हैं उनकी अपन बात कर रहे हैं, क्योंकि वहीं पर हमें टेंशन force को शो करना होता है। अपन इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे, फिलहाल अपना काम इससे चल जाएगा। तो वापस से हमारी सिचुएशन पर आते हैं। तो हमने देखा कि यार ये वाला ब्लॉक भी एक खिंची हुई रस्सी से बंधा हुआ है और ये वाला ब्लॉक जो है ये भी एक खिंची हुई रस्सी से बंधा हुआ है।
इसका मतलब इन दोनों ब्लॉक्स के ऊपर टेंशन force लगेगा, किसकी वजह से? स्ट्रिंग की वजह से। कैसे लगता है? तो सर ने बताया था दोनों एंड्स पर लगता है, तो हमें यहाँ पर भी लगाना है और हमें यहाँ पर भी लगाना है। किस डायरेक्शन में लगता है? इनवर्ड्स डायरेक्शन, जैसे रस्सी वापस से सिकुड़ने का प्रयास कर रही हो, तो इस पॉइंट पर तो लगेगा इस डायरेक्शन के अंदर और इस पॉइंट पर लगेगा इस डायरेक्शन के अंदर। और क्योंकि आपकी स्ट्रिंग आइडियल स्ट्रिंग है, उसका खुद का कोई मास नहीं है, इसका मतलब थ्रू आउट टेंशन force जो होगा वो आपका सेम होगा। तो जितना टेंशन force आपने यहां पर लगाया है उतना का उतना टेंशन force आपने यहां पर लगाया है, ठीक है ना। तो it is produced at every point of string and and same at every point. Her point पर इसका मैग्नीट्यूड भी कैसा होता है? हर पॉइंट पर इसका मैग्नीट्यूड भी सेम होता है, ठीक है। आइडियल स्ट्रिंग है तो, अगर आइडियल नहीं है, स्ट्रिंग के अंदर खुद के अंदर भी मास है, तो फिर अलग सिचुएशन होगी जो मैं आपको अलग से बताऊंगा, बट फिलहाल अपन आइडियल स्ट्रिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलो ठीक है सर, इस एंड पर भी लगा दिया, इस एंड पर भी लगा दिया, ऊपर लग गया, इधर लग गया। मैग्नीट्यूड कितना है वो हमें पता नहीं है, वो आपने बताया था गिवन सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, गिवन सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। चलो भाई साहब, तो ये हो गया हमारा दूसरा force, that is known as tension in string. अब अपन चलते हैं हमारी तीसरी कंडीशन के ऊपर, ठीक है। चलो तो मैं एक काम करता हूँ, डायग्राम हम सेम यूज कर लेते हैं, तो एक बार के लिए इसी को अपन इसी को अपन कॉपी कर लेते हैं, आ जाओ, ठीक है। और ये जो चीज़ है ये अपन डिलीट कर देते हैं, ठीक। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इस पर आ जाते हैं वापस से। तो दो Forces हमारे सक्सेसफुली हमने रिकॉग्नाइज कर लिए हैं। अब चलते हैं हम हमारे तीसरे force के ऊपर। तो तीसरा force जो कि अक्सर हमें मैकेनिक्स के अंदर दिखाई देगा, that is known as normal contact force. Normal contact force, ठीक है। ये कब लगेगा? सबसे पहले तो नाम में ही छुपा हुआ है, व्हेन देयर इज कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो इसका खुद नाम में ही छुपा हुआ है, ठीक है। When when two blocks are when two blocks are in contact, ठीक है, and pressing against each other, जब भी दो ब्लॉक्स कांटेक्ट में होंगे और दोनों एक दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहे होंगे, जैसे मान लो कि मैंने कहा कि एक ब्लॉक तो है, मतलब एक सरफेस तो है मेरी हथेली और एक है ये रिमोट कंट्रोल, ठीक है। तो अब ये रिमोट कंट्रोल जो है ना वो मेरी हथेली को दबाने की कोशिश कर रहा है और दोनों कांटेक्ट में है, दोनों कांटेक्ट में है। तो this is the situation where we will apply normal contact force. आ गया सबको समझ? ठीक है। जब भी दो ब्लॉक्स कांटेक्ट में होंगे तो एक दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहे होंगे। अच्छा सर, इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा? तो अगेन <clears throat> इसके मैग्नीट्यूड की वैल्यू फिक्स नहीं होती, इसके मैग्नीट्यूड की वैल्यू फिक्स नहीं होती, it depends on, it depends on given situation. तो एक और हिंट मिल गया तुम्हें कि यार अक्सर जो NLM के सवाल होते हैं उनके अंदर हो सकता है नॉर्मल कॉन्टैक्ट force की वैल्यू पूछी जाए, क्योंकि वो भी सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करता है। सर डायरेक्शन के बारे में बता दो यार, इनकी डायरेक्शन कैसे निकालेंगे इस force की, ठीक है। तो देखो डायरेक्शन के बारे में भी आपको खुद नाम के अंदर ही बता दिया गया है, it is normal component of contact force. Contact force के दो कंपोनेंट होते हैं, this one is normal component. Normal का मतलब होता है सरफेस के परपेंडिकुलर, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका नॉर्मल डायरेक्शन के अंदर या फिर परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर, ठीक है, perpendicular to the surface in contact, surface in contact, ठीक है। अब नॉर्मल भी दो अलग-अलग डायरेक्शन हो सकती है, इनवर्ड्स भी हो सकता है और आउटवर्ड्स भी हो सकता है। तो जैसे हमने टेंशन force को माइक्रो लेवल पर जाकर देखा था, वैसे normal force को भी देखने की कोशिश करते हैं कि जब भी दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं और एक दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो बिल्कुल माइक्रो लेवल पर जाकर देखोगे तो आप देखोगे कि जो एटम्स है और एटम्स के अंदर जो आयंस हैं वो एक दूसरे के बहुत पास आना चाह रहे हैं। एक एटम के इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन्स के बहुत पास में आना चाह रहे हैं और इलेक्ट्रॉन्स आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। तो जब भी दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं और एक दूसरे को प्रेस करने की कोशिश करते हैं तो बहुत माइक्रो लेवल पर जाकर देखने पर आपको पता चलेगा कि एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक force डेवलप होता है जो कि रिपेल करने की कोशिश करता है, वापस से इस कांटेक्ट को ब्रेक करने की कोशिश करता है।
टेंशन force जो था वो भी अगर आप बहुत फंडामेंटली जाके देखोगे तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक force ही था कि एटम्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली इक्विलिब्रियम में थे, जैसे आपने रस्सी को खींचने की कोशिश करी तो उनका इक्विलिब्रियम टूटा, वापस से अट्रैक्शन force डेवलप हुआ, दैट इज टेंशन। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जैसे तुम दो ब्लॉक्स को कांटेक्ट में लेके आए, एटम्स बहुत पास में आ गए, इलेक्ट्रॉन्स आपस में रिपेल करने लगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक force डेवलप हुआ फंडामेंटली, और वही हमें कैसे दिखाई देता है, नॉर्मल कॉन्टैक्ट force की फॉर्म में दिखाई देता है। ठीक है, तो इसकी डायरेक्शन नॉर्मल तो होगी होगी, साथ ही साथ में आउटवर्ड्स होगी। आउटवर्ड्स का मतलब समझ जाओगे ना तुम, ये वर्ड्स किताब में नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है ना, ये सब अपन अपने लिए बना रहे हैं। आउटवर्ड्स का मतलब हो गया सरफेस से दूर जाते हुए, इनवर्ड्स का मतलब है सरफेस की तरफ आते हुए, आउटवर्ड्स का मतलब है सरफेस से दूर जाते हुए। तो ये हो जाएगा हमारा नॉर्मल कॉन्टैक्ट force. कब लगेगा, कितना लगेगा, किस डायरेक्शन में लगेगा, ये तीन ही चीजें तो जाननी है हमें, हमारा काम हो गया। तो अब देखो यहाँ पर ये वाला जो ब्लॉक है ये तो किसी के कांटेक्ट में है नहीं, तो इसके ऊपर तो normal force लगेगा नहीं। इस वाले ब्लॉक को देखते हैं, ये वाला जो ब्लॉक है ये इस ट्रायंगुलर ब्लॉक के कांटेक्ट में, और ऑब्वियसली वेट का जो एक कंपोनेंट है उसकी वजह से दबाने की कोशिश भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको normal force लगता हुआ नजर आएगा। अब normal force कैसे लगेगा ये तो आपने बता ही दिया कि सर आउटवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, तो आउटवर्ड डायरेक्शन में लगा दिया आपने, और साथ ही साथ में जो सरफेस इन कॉन्टेक्ट है उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगेगा, तो इस डायरेक्शन के अंदर आपको normal force लगता हुआ नजर आएगा, that is N, that is N. ये हो गया आपका नॉर्मल कॉन्टैक्ट force. इस तरीके से अपनों को ये force भी खुद से रिकॉग्नाइज करना है, ये force भी हमें खुद से रिकॉग्नाइज करना है, ठीक है। तो जहाँ कहीं भी ऐसा हो रहा होगा, दो ब्लॉक्स आपस में कांटेक्ट में आ रहे होंगे और एक दूसरे को दबाने की कोशिश कर रहे होंगे, तो हम समझ जाएँगे कि भाई साहब यहाँ पर नॉर्मल कॉन्टैक्ट force भी हमें लगाना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीसरा force जो कि हमें मैकेनिक्स के अंदर अक्सर दिखाई देगा, अक्सर दिखाई देगा, ठीक है। अब अपन बात करते हैं चौथे force के बारे में, ठीक है, जो कि बहुत रेयर है, वो वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर में तुम्हें ज्यादा नजर आएगा, बट यहां पर भी नजर आ सकता है। तो just to become comfortable with it मैं उसको यहीं पर एड्रेस कर रहा हूं, फिर अपन उसके बारे में समय समय पर डिटेल में बात करते रहेंगे। That is, that is force number 4, that is restoring force, restoring force in, in string, sorry string नहीं स्प्रिंग, ठीक है।
तो सबको पता है यार, मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बात करूँ इससे बढ़िया इसको ऑब्वियस लेवल पर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। स्प्रिंग सबको पता है क्या होती है, ठीक है ना। स्प्रिंग को जब भी तुम दबाते हो या जब भी तुम स्ट्रेच करते हो, मतलब नेचुरल लेंथ से आप स्प्रिंग के साथ में कैसी भी छेड़छाड़ करो, तुम उसको दबाओ या तुम उसको खींचो, दोनों ही कंडीशन में आप महसूस करते हो कि कोई force डेवलप हो जाता है स्प्रिंग के अंदर जो कि वापस से स्प्रिंग को अपनी नेचुरल लेंथ पर लाने की कोशिश करता है। That's why it's named as restoring force. इसको अपन क्या बोलते हैं? रीस्टोरिंग force बोलते हैं, ठीक है। तो ठीक है, तो ये रीस्टोरिंग force कब डेवलप होता है? जब आपकी स्प्रिंग को, जब आपकी स्प्रिंग को या तो तुम क्या करते हो, कंप्रेस करते हो, ठीक है, तो व्हेन स्प्रिंग इज कंप्रेस्ड और स्ट्रेच करते हो और स्ट्रेच्ड, तब आपका रीस्टोरिंग force आपको डेवलप होते हुए नजर आएगा। सर इसका मैग्नीट्यूड कितना होता है? तो इसका जो मैग्नीट्यूड है, ठीक है, वो हमेशा फिक्स होता है और वो इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने स्प्रिंग को कितना खींचा है या कितना दबाया है। तो ये जो रीस्टोरिंग force है इसका मैग्नीट्यूड होता है spring constant K multiplied by X. X यहां पर क्या है? आइदर स्ट्रेच या फिर कंप्रेशन है। भाई तुमने स्प्रिंग को कितना स्ट्रेच किया है या फिर कितना कंप्रेस किया है, कितने डिस्टेंस से आपने स्प्रिंग को कंप्रेस किया है, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका मैग्नीट्यूड। और रही बात डायरेक्शन की, रही बात डायरेक्शन की, सर इसकी डायरेक्शन कैसे फिगर आउट करेंगे? तो ये हो जाती है आपकी अपोजिट, अपोजिट टू एक्स। जिस भी डायरेक्शन में आप स्प्रिंग को खींचोगे उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपका force डेवलप हो जाएगा। मतलब अगर आप स्प्रिंग को स्ट्रेच कर रहे हो तो इनवर्ड्स लगने लगेगा force, और अगर आप स्प्रिंग को कंप्रेस कर रहे हो तो आउटवर्ड्स लगने लगेगा force. हमेशा जो डिस्प्लेसमेंट तुम करवा रहे हो ना स्प्रिंग को, उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा स्प्रिंग के अंदर डेवलप होने वाला force. तो यहां पर भी हम देखेंगे कि यार हमारा ये वाला जो ब्लॉक है इसके ऊपर वेट लग रहा है, ठीक है, और मूव करने के लिए फ्री है। तो ये वाला ब्लॉक क्या करेगा, थोड़ा सा नीचे जाएगा, और जब ये थोड़ा सा नीचे जाएगा तो इस स्प्रिंग, क्योंकि रस्सी की लेंथ तो चेंज हो नहीं सकती, तो जितना ये नीचे जाएगा उतना का उतना ये इस डायरेक्शन के अंदर बढ़ जाएगा, ठीक है। और जितना ये इस डायरेक्शन के अंदर बढ़ेगा उतना का उतना इस स्प्रिंग के अंदर आपको स्ट्रेच होता हुआ नजर आएगा। मतलब ये जो स्प्रिंग आपको नजर आ रही है ना, ये अपनी नेचुरल लेंथ पर नहीं है, ये आपको स्ट्रेच्ड नजर आएगी, अपनी नेचुरल लेंथ से थोड़ी सी खिंची हुई नजर आएगी। तो मान लो अगर इस स्प्रिंग के अंदर जो स्ट्रेच डेवलप हुआ वो कितना है, वो x है, कितना है, x है मान लो। तो अब क्योंकि तुमने स्प्रिंग को खींचा है तो इसके ऊपर एक और force लगेगा स्ट्रेच के अपोजिट डायरेक्शन में। तुम खींच के स्प्रिंग को इधर ले जा रहे हो, अपोजिट डायरेक्शन में force लगेगा। कितना force लगेगा, K मल्टीप्लाइड बाय x, ये आपका force लगेगा, K मल्टीप्लाइड बाय x, इतना आपका force लगेगा। तो जहां कहीं भी मैकेनिक्स के अंदर स्प्रिंग वगैरह आपको नजर आ रही होगी, और मैं बहुत सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा आपको, वहां पर आपको बड़ी आसानी से रिकॉग्नाइज हो जाएगा कि कितना force लगाना है और किस डायरेक्शन के अंदर लगाना है। तो अब यहां पर नोटिस करो कि हमने जितने भी Forces लग सकते थे वो सारे के सारे Forces यहां पर ड्रॉ कर दिए, सारे के सारे Forces हमने यहां पर ड्रॉ कर दिए। तो ये जो Forces को ड्रॉ करने वाली प्रोसेस है ये कहलाती है फ्री बॉडी डायग्राम। Forces को जो ड्रॉ करना है किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर वो कहलाता है फ्री बॉडी डायग्राम। जैसे मान लो अगर मैं इस 10 किलोग्राम के ब्लॉक को फ्री कर लूं, बाकी और किसी से मेरे को कोई लेना देना नहीं है, तो अब मैंने क्या कर दिया, इसके ऊपर लगने वाले सारे Forces दिखा दिए। मैंने बता दिया कि इसके ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक force लग रहा है, कितना, 100 न्यूटन का, जो कि इसका वेट है, और इसके ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में एक force लग रहा है, कितना, टेंशन force, जो कि स्ट्रिंग के अंदर डेवलप हो रहा है। ठीक है, ऐसे ये वाला जो ब्लॉक है 5 किलोग्राम वाला जो ब्लॉक है, इसके ऊपर भी मैंने सारे के सारे Forces शो कर दिए। ठीक है, इसके ऊपर भी मैंने सारे के सारे Forces शो कर दिए। ठीक है, तो एक बार मैं यहाँ पर जस्ट डैश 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 इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि हमें एंगल वगैरह के बारे में पता रहे। ठीक है, थीटा एंगल है। तो कौन कौन से Forces लग रहे हैं इसके ऊपर भी, तो ये भी अपन शो कर सकते हैं कि ये जो 5 किलोग्राम वाला ब्लॉक है इसके ऊपर एक तो लग रहा है इसका weight that is 50 newton in downward direction, एक लग रहा है टेंशन force that is T, ठीक है, in the direction of string, एक लग रहा है आपका normal force, एक लग रहा है आपका normal force एन सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, और एक लग रहा है स्प्रिंग के अंदर डेवलप होने वाला restoring force that is K multiplied by X spring के स्ट्रेच के अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये कहलाता है आपका F B D, free body diagram. आपने बॉडी को फ्री कर लिया बाकी सब चीजों से और बस केवल और केवल उसके ऊपर लगने वाले Forces आपने शो करें। तो ये हो गया आपका free body diagram of 10 किलोग्राम ब्लॉक, ठीक है, और ये हो गया आपका free body diagram of 5 kilogram block. ऐसे आप जितने भी ब्लॉक्स आपको सिचुएशन के अंदर गिवन होंगे उसके ऊपर जितने भी Forces लग रहे हैं बहुत केयरफुली उनको ड्रॉ करोगे एंड प्रिपेयर करोगे फ्री बॉडी डायग्राम। बच्चों को बहुत हवा बना के बताया जाता है, कुछ नहीं है फ्री बॉडी डायग्राम, जस्ट केवल किसी पर्टिकुलर ब्लॉक के ऊपर सारे के सारे Forces को केयरफुली ड्रॉ करना ही क्या कहलाता है, फ्री बॉडी डायग्राम कहलाता है, ठीक है। अब आते हैं कि सर ये सब कुछ हमने किया क्यों? <clears throat> क्योंकि हम इसकी मैकेनिक्स स्टडी करना चाहते हैं, हम ये देखना चाहते हैं कि ये ब्लॉक्स मूव कैसे कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे हमें यही सिचुएशन देके सवाल पूछ लिया जाएगा, कैसा सवाल पूछ लिया जाएगा, तो मैं वापस से अगेन इस पेज को कॉपी कर लेता हूँ और फिर मैं आपको एक बार ये सारे के सारी चीज़ों का कंक्लूजन बताता हूँ कि आखिर में कंक्लूजन क्या है, ठीक है। तो अपन चलते हैं हमारे नेक्स्ट पेज के ऊपर। भैया पेस्ट हो जाओ, नहीं होगी, ठीक है भाई, मैं तो और हो जाओ भाई, ठीक है। हम्म, बाकी सारी चीज़ें क्यों नहीं आई? अपन एक काम करते हैं, पेज को ही कॉपी कर लेते हैं, इसी को अपन कॉपी कर लेते हैं, ठीक। और ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिलीट कर देते हैं, ठीक है। चलो ऐसे थोड़ी ना मानेंगे ये, ठीक है। तो ये सिचुएशन हमें दे रखी। अब आया सबको, मैकेनिक्स में जनरली आइडियल कंडीशन में सारी सरफेसेस स्मूथ है, स्ट्रिंग जो आपको दे रखी है वो आइडियल है, स्प्रिंग जो आपको दे रखी है वो आइडियल है, एवरीथिंग इज आइडियल। <clears throat> धीरे धीरे लेवल बढ़ाएँगे तो उस कंडीशन में कौन-कौन से Forces लग रहे होंगे, किसी पर्टिकुलर ब्लॉक के ऊपर लगने वाले सारे Forces को ड्रॉ करना क्या कहलाएगा, उसका फ्री बॉडी डायग्राम कहलाएगा। अब इसका मकसद क्या है, क्या है यहां पर इसका मकसद, वो मैं आपको बताता हूं। Now we are ready to study mechanics of this particular situation. जैसे हमें इस सवाल के अंदर क्या पूछा जा सकता है, हमें सवाल नंबर 1 पूछा जा सकता है, find, find tension, find tension in string in equilibrium.
भाई यहां पर ये जो ब्लॉक तुमने बांधा है ये नीचे आएगा, ए वाला ब्लॉक भी उसके साथ साथ चलेगा, और स्प्रिंग के अंदर जो रिस्टोरिंग force डेवलप होगा वो इन सबको अपोज करके फाइनली आपकी जो सिचुएशन है वो इक्विलिब्रियम में आ जाएगी। इक्विलिब्रियम का मतलब मैंने क्या बताया था, कीवर्ड था हमारा। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि उस पर्टिकुलर ब्लॉक के ऊपर जितने भी Forces लग रहे हैं तुम उनको बैलेंस कर सकते हो। आया ना सबको समझ में कि ये जो इक्विलिब्रियम है ये क्या है? ये है हमारा कीवर्ड। किस और इशारा करता है ये? ये इशारा करता है law of inertia की तरफ। क्या लगाना है हमें यहां पर? Law of inertia लगाना है। क्या कहता है law of inertia? कि हमें Forces को बैलेंस करना है। तो according to law of inertia, according to law of inertia, क्योंकि सिचुएशन आपकी इक्विलिब्रियम में है, हम क्या कर सकते हैं, हम Forces को बैलेंस कर सकते हैं। किसी भी ब्लॉक के जितने भी Forces हैं हम उनको क्या कर सकते हैं, बैलेंस कर सकते हैं। तो अब हमें फ्री बॉडी डायग्राम बनाने का असली जो मतलब है वो समझ में आएगा कि आखिर में हमने फ्री बॉडी डायग्राम बनाया क्यों है। तो जैसे हमने यहां पर देखा, इसके ऊपर दो force लग रहे हैं और दोनों हमारी मनचाही डायरेक्शन के अंदर है। हम जिस डायरेक्शन में चाहते हैं उसी डायरेक्शन में लग रहे हैं दोनों। तो हमें तो बस केवल और केवल दोनों को बैलेंस कर देना है कि ये ले जा रहा है नीचे, ये ले जा रहा है ऊपर। बहुत ऑब्वियस चीज करना, तुम कोई मैथमेटिक्स मत लगाना यहाँ पर, तुम महसूस करना कि हाँ यार ये वाला force जो है, ये वाला force, ये दोनों आपस में एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे। तो सीधा सीधा हमें समझ में आ गया कि हमारा जो टेंशन force होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा हंड्रेड न्यूटन। चलो भाई एक तो आंसर हमारा सीधा सीधा ही आ गया, ठीक है। और हमसे क्या पूछा जा सकता है? हमसे पूछा जा सकता है question number two, find, find normal contact force, find normal contact force on five kilogram block, ये हमसे पूछा जा सकता है। तो अगेन सिचुएशन तो इक्विलिब्रियम की है, Forces हमें बैलेंस करने। तो हमने देखा कि ये जो फाइव किलोग्राम ब्लॉक है इसके ऊपर ये वाला force वर्टिकल डायरेक्शन में है, ये वाला force ना वर्टिकल है ना हॉरिजॉन्टल है, ये वाला force ना वर्टिकल है ना हॉरिजॉन्टल है, ये वाला force ना वर्टिकल है ना हॉरिजॉन्टल है। तो मैंने आपको ये बताया था कि आप अगर कुछ भी ना समझ में आए तो आपको दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन चूज करनी होती है और जनरली आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन चूज करते हो।
बट हमेशा ज़रूरी नहीं है, थोड़ा दिमाग लगाओ, अपने काम को आसान बनाओ। जैसे इंक्लाइनेशन वाला जो एग्जाम्पल था, मैंने law of inertia में भी कराया था, उसमें कई बार हमें फायदा होता है क्या चूज करने में, दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन चूज करने में, along the inclination and perpendicular to the inclination. ये तुमने कई बार देखा है। मैंने इंक्लाइनेशन के ऊपर आपको projectile motion पढ़ाई थी, तब भी हमने यही किया था। मैंने law of inertia के अंदर आपको इंक्लाइनेशन पर Forces को बैलेंस करना सिखाया था, तब भी हमने यही किया था। तो ये बात आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए कि यार ज़्यादा फायदा हमें कब होता है, सर ने बता रखा है, जब आप वैसे तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल चूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा लंबा हो जाएगा, बट ज़्यादा फायदा कब होगा, आपको दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन चूज करनी है, कोई सी भी कर सकते हो। तो यहाँ पर अपन क्या करते हैं, एक डायरेक्शन चूज करते हैं अलोंग द इंक्लाइनेशन और एक डायरेक्शन चूज करते हैं परपेंडिकुलर टू द इंक्लाइनेशन। थोड़ा दिमाग ऐसे भी लगाओ कि अगर अपन इन दोनों डायरेक्शंस को चूज करेंगे along the inclination and perpendicular to inclination, तो हमें तीन Forces जो हैं वो हमारी मनचाही डायरेक्शन के अंदर मिल जाएंगे। सिर्फ एक ही force को हमें क्या करना पड़ेगा, कंपोनेंट्स में ब्रेक करना पड़ेगा। तो फायदा हुआ ना। और अगर अपन हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लेते तो एक force हमारी मनचाही डायरेक्शन में होता और तीन को हमें क्या करना पड़ता, कंपोनेंट्स में डिवाइड करना पड़ता। तो हर कोई दिमाग लगा सकता है कि हाँ यार पहली वाली अप्रोच जो है वो ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन हमें चूज करनी है, तो हमने चूज कर लिया अलोंग द इंक्लाइनेशन और परपेंडिकुलर टू द इंक्लाइनेशन। तो इसको कंपोनेंट में डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, इसको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, इसको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। किसको डिवाइड करने की जरूरत है, सिर्फ और सिर्फ mg को। तो मैं कई बार बता चुका हूं और अब तो आपको ध्यान ही रख लेना चाहिए कि जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है ना, वो हमेशा mg cos theta होता है। मतलब ये वाला एंगल हमेशा कितना होता है, थीटा होता है। तो ये तो हो जाएगा आपका 50 कॉस थीटा हो जाएगा, 50 कॉस थीटा, ठीक है। और एक कंपोनेंट आएगा आपका इधर की तरफ, एक कंपोनेंट आएगा आपका इधर की तरफ, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 50 साइन थीटा हो जाएगा, 50 साइन थीटा। और लेट से थीटा आपको दे रखा है कितना, थीटा आपको गिवन है 37 डिग्री। कितना दे रखा है थीटा आपको गिवन है 37 डिग्री दे रखा है क्वेश्चन में। तो हम इन दोनों की वैल्यू भी निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है ना। तो अब अपन क्या करते हैं, Forces को बैलेंस करते हैं। तो हमने देखा कि ये जो डायरेक्शन है इसमें दो ही force लग रहे हैं, normal force लग रहा है इधर की तरफ और 50 कॉस थीटा लग रहा है इधर की तरफ। ये दोनों आपस में एक दूसरे को क्या कर लेंगे, बैलेंस कर लेंगे। तो पहला बैलेंस हमने करवाया, ठीक है। तो हमने देखा कि normal force डायरेक्टली किससे बैलेंस हो रहा है, 50 कॉस थीटा से बैलेंस हो रहा है। थीटा हमें दे रखा है कितना, सैंतीस डिग्री, तो 50 कॉस 37 डिग्री, और कॉस 37 होता है आपका फोर बाय फाइव, तो 50 multiplied by four divided by five, ये चला गया 10 टाइम्स, तो ये आ जाएगा आपका 40 न्यूटन। तो normal force कितना आ गया हमारा, normal force आ गया 40 न्यूटन। ये हो गया हमारा एक और आंसर। तुम महसूस करो कि जब शुरुआत में मैंने इस सिचुएशन को ड्रॉ किया था तो तुम्हें लग रहा था कि यार सर तो आज हाई फाई क्वेश्चन करवा रहे होंगे। कितना आसान क्वेश्चन है ये, जस्ट महसूस करने की कोशिश करो इसको, एक बार देखो तुम, ठीक है। और अब तीसरा क्वेश्चन जो तुमसे पूछा जा सकता है, जो तीसरी अननोन क्वांटिटी है यहाँ पर, वो ये पूछा जा सकता है, फाइंड स्ट्रेच इन स्प्रिंग, ठीक है, इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम में है ही, तो उस इक्विलिब्रियम की कंडीशन में स्प्रिंग में कितना स्ट्रेच डेवलप हुआ है वो आपको फाइंड आउट करना है। जस्ट लुक एट इट और थोड़ा एक बार करने की कोशिश करो। मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं जितने, ठीक है। तो आई होप आप में से बहुत सारे बच्चों ने फिगर आउट कर लिया होगा कि सर अभी तो हमने इन दोनों Forces को आपस में बैलेंस किया था, इस डायरेक्शन के Forces को भी तो अपन बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में Forces को बैलेंस किया जा सकता है। तो अगर हम इस डायरेक्शन में बैलेंस करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा जो टेंशन force है <clears throat> वो अकेला किसको बैलेंस कर रहा है, अकेला मिलके इन दोनों Forces को बैलेंस कर रहे हैं। किन किन को, एक तो 50 साइन थीटा को बैलेंस कर रहा है और साथ ही साथ में के एक्स को भी बैलेंस कर रहा है। अब सबकी वैल्यू हमारे पास में है, देखो हम टेंशन force की वैल्यू ऑलरेडी निकाल चुके हैं, कितनी, 100, तो हमने यहाँ पर तो रख दिया 100।
ठीक है। फिर आ जाते हैं इधर 50 साइन 37, तो साइन 37 होता है आपका 3 डिवाइडेड बाय 5, वो वैल्यू भी हमने रख दी। और k हमें कितना दे रखा है, 100 दे रखा है, तो हमने k की जगह रख दिया 100 मल्टीप्लाइड बाय x। इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये 5 से 10 टाइम्स गया, बना 30, 30 को उधर लेके जाएंगे तो 70, और 70 को 100 से डिवाइड करेंगे तो 0.7 आ जाएगा। तो यहाँ से जब x के लिए आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आपका 0.7 मीटर। ऑल्दो थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, इतना आपका स्प्रिंग स्ट्रेच नहीं हो सकती, बट ठीक है, सवाल के नज़रिए से इट्स ऑल राइट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। सवाल करना आ रहा है अभी हमें, not not even a practical question कि स्प्रिंग सर थोड़ी ना इतनी <laughs> 0.7 मीटर स्ट्रेच हो सकती है, स्प्रिंग तो बेचारी छोटी सी होती है, ठीक है। <clears throat> बट सवाल के नज़रिए से इट्स ऑल राइट, ठीक है। तो ये एक जो एक्सरसाइज मैंने की है पिछले लगभग 30-40 मिनट लगा दिए मैंने इसको सिखाने में आपको, ठीक है ना। और बिलीव मी, मैंने आज तक आज तक इतनी बार इस टॉपिक को पढ़ाया है। दिस वन, ये जो आज मैंने ये जो एग्जाम्पल लिया और जिस सीक्वेंस में मैंने आपको इन Forces के बारे में बताया और जिस क्लैरिटी के साथ में मैंने आपको Forces के बारे में बताया ना, this is personally my best. मतलब मुझे ऐसा लगता है कि जो बच्चा आज का लेक्चर देख रहा होगा ना, उसको अब मैकेनिक्स के अंदर Forces को रिकॉग्नाइज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, भले ही सिचुएशन कैसी भी हो, भले ही सिचुएशन कैसी भी हो, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा और अपन, क्योंकि अब मजा आता है ना यार, कोई नई चीज़ हमारे हाथ में आती है, कोई नई चीज़ हमने सीखी होती है, तो हमें लगता है कि यार ये तो बहुत अच्छी चीज़ आ गई हाथ में, तो इसको थोड़ा सा अपन और अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं। तो अपन इसको थोड़ा सा और अच्छे से एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। मैं आपको एक और क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है, और उस क्वेश्चन के अंदर भी आपको सेम एक्सरसाइज करनी है, आपको पता लगाना है कि Forces कौन कौन से होंगे और फिर जो भी गिवन सिचुएशन है उसके आधार पर उन Forces को आइदर बैलेंस करना है और बैलेंस नहीं करना है तो क्या करना है वो भी फिर मैं आपको आगे समझाऊंगा, ठीक है। चलो तो अपन एक और क्वेश्चन ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, आ जाओ। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको एक टेबल दी रखी है ऐसी, ठीक है, ये हो गई टेबल, ठीक, और इस टेबल पर इस टेबल पर एक pulley लगी हुई है इस तरीके से। बाय द वे pulley का कोई काम नहीं होता, pulley का काम होता है सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग की डायरेक्शन को चेंज करना, ताकि स्ट्रिंग में जो टेंशन force डेवलप हो रहा है उसकी डायरेक्शन को चेंज किया जा सके, ठीक है ना। तो अब आपको कह रखा है कि यहां पर एक ब्लॉक रखा हुआ है, यहाँ पर एक ब्लॉक रखा हुआ है, ये रहा एक ब्लॉक, ठीक है, और ये जो ब्लॉक है ये दो किलोग्राम का ब्लॉक है, दो किलोग्राम का ब्लॉक है, ठीक। और इसको आपने एक रस्सी से बाँध रखा है, आइडियल स्ट्रिंग है, कोई मास वास नहीं है स्ट्रिंग का, और ये स्ट्रिंग जो है इस pulley के ऊपर से इस तरीके से कहाँ पर जा रही है, एक और दूसरे ब्लॉक से बंधी हुई है, यहाँ पर एक और छोटा ब्लॉक बंधा हुआ है, that is one kilogram, that is one kilogram, इस तरीके से, ठीक। और साथ ही साथ में ये जो टेबल है, ठीक है, सब सब स्मूथ है बेटा, अभी अपन friction वगैरह की बात नहीं कर रहे। तो इस टेबल पर आपने एक स्ट्रिंग भी लगा रखी है, यहाँ पर एक सॉरी एक स्प्रिंग भी लगा रखी है, मैं बार बार कंफ्यूज हो जाता हूँ, ठीक है ना। तो ये एक फिक्स्ड स्टैंड है और यहाँ पर ऐसे आपने एक स्प्रिंग जो है वो भी इसके साथ में अटैच कर रखी है इस तरीके से। और इस स्प्रिंग का जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो है 25, 250 ले लो एक बार के लिए। स्प्रिंग कांस्टेंट कितना है इसका, 250। तो ये सिचुएशन आपको दे रखी है, ये सिचुएशन आपको दे रखी है, ठीक है ना। आपसे सवाल में पूछा जाएगा कि find find stretch in spring in equilibrium. भाई अल्टीमेटली ये जो सिस्टम है ये इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? ये वाला ब्लॉक नीचे जाएगा, ये जितना नीचे जाएगा उतना का उतना ये ब्लॉक आगे जाएगा, और ये जितना आगे जाएगा उतना स्प्रिंग के अंदर रिस्टोरिंग force डेवलप होगा। अल्टीमेटली Forces आपके बैलेंस हो जाएँगे, अल्टीमेटली Forces आपके बैलेंस हो जाएँगे, ठीक है ना। तो जैसे ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया, <clears throat> अब बच्चे बोलेंगे कि सर हमें शुरुआत करना नहीं आता क्वेश्चन के अंदर, and I can understand it कि कहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्ट्रेच फाइंड आउट करो स्प्रिंग में, तो कैसे बच्चे के दिमाग में आएगा कि मैंने मुझे फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है, ये करना है, वो करना है। तो ये फायदा होता है, मैं जो ये जो लेक्चर्स वगैरह बना रहा हूँ सीक्वेंस के अंदर, और जो स्टेप बाय स्टेप अप्रोच आपको मैं बता रहा हूँ उसको थोड़ा सीखो, अंधेरे में तीर मत चलाओ। मैंने देखा है बच्चे अंधेरे में तीर मारते हैं, कुछ भी कर रहे होते हैं, कुछ भी जबरदस्ती क्वेश्चन पढ़ा नहीं समझा नहीं, पहले पेन उठा के कुछ ना कुछ ड्रॉ करने लग जाते हैं। कुछ मत ड्रॉ करो, शांतिपूर्वक देखो कि मुझे यहां पर स्प्रिंग में प्रोड्यूस होने वाला स्ट्रेच फाइंड आउट करना है, वो मुझे कहां से मिलेगा, रीस्टोरिंग force से। और रीस्टोरिंग force कहीं ना कहीं किसी अदर force से बैलेंस हो रहा होगा, तभी तो जाके मुझे मिलेगा।
तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर Forces को बैलेंस करना है। अब Forces को तो आप तभी बैलेंस कर पाओगे ना जब आप Forces को ड्रॉ करोगे। तो ऐसे आप कड़ी से कड़ी जोड़ते चले जाओगे और आपको पता पड़ जाएगा कि भैया पहला स्टेप जो है ना वो है फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करना। और अलग से ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, तुम इसी डायग्राम के अंदर ड्रॉ कर दो, समय बचाओ। तो जैसे ये जो वन किलोग्राम वाला ब्लॉक है, सबसे पहले मैंने इसके ऊपर लगने वाले Forces को ड्रॉ किया। तो मैंने देखा एक तो लगेगा इसके ऊपर इसका वेट, तो वेट हो जाएगा आपका दस न्यूटन, वन मल्टीप्लाइड बाय टेन, मैं डायरेक्ट दस लिख रहा हूं, ठीक है। और क्योंकि ये रस्सी से बंधा हुआ है जो कि दोनों एंड्स पर खींची हुई है, तो इस एंड पर भी आपका टेंशन force डेवलप होगा ऊपर की दिशा में। हमें इसका मैग्नीट्यूड नहीं पता होता तो उसको हमने लिख दिया यहाँ पर टेंशन टी। अब क्योंकि आपकी स्प्रिंग स्ट्रिंग जो है, रस्सी जो है वो आइडियल है, तो जितना टेंशन force इस एंड पर डेवलप हो रहा है उतना का उतना टेंशन force आपको यहां पर भी डेवलप होते हुए नजर आएगा। तो यहां पर भी आपने टेंशन force टी शो कर दिया। और कौन-कौन से Forces लगेंगे इसके ऊपर? डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा इसका वेट, तो वेट हो गया हमारा 20 न्यूटन, 2 मल्टीप्लाइड बाय 10, और ऊपर लगेगा नॉर्मल कॉन्टैक्ट force क्योंकि ये टेबल के कॉन्टैक्ट में और टेबल को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। और क्योंकि स्प्रिंग जो है वो खिंची हुई अवस्था में है, इसके अंदर जो स्ट्रेच डेवलप हो रखा है, ठीक है, वो कितना है, लेट से एक्स है, तो पक्का एक force यहां पर स्ट्रिंग के अंदर भी डेवलप हो रहा होगा और that is nothing but K multiplied by X. तो ऐसे हमने फ्री बॉडी डायग्राम यहां पर ड्रॉ कर लिया। अब क्योंकि आप इक्विलिब्रियम की बात कर रहे हो तो आपको कीवर्ड मिल गया, आपको पता पड़ गया यहां पर law of inertia लगाना है। law of inertia कैसे लगाते हैं? ब्लॉक के ऊपर लगने वाले सारे के सारे Forces को बैलेंस कर दो। तो जैसे ही आप बैलेंस करोगे, ठीक है, तो बैलेंसिंग, ठीक है, Forces on on one kilogram block आ जाएगा आपके पास में, टेंशन force आ जाएगा। करो तो टेंशन force ऊपर लग रहा है, टेन न्यूटन नीचे लग रहा है, तो सीधा सीधा आपके पास में टेंशन force कितना आ गया, दस न्यूटन आ गया। अब आप बोलोगे सर क्यों निकाला हमने, हमसे तो किसी ने टेंशन force पूछा ही नहीं था। इसलिए निकाला क्योंकि हमारा रीस्टोरिंग force तभी निकल पाएगा जब हमें टेंशन force पता हो, ठीक है। अब अपन आते हैं इसके ऊपर, तो अब अपन क्या करते हैं, वही balance forces on Balance forces on two kilogram वाला ब्लॉक, इसके ऊपर अपन Forces को बैलेंस करते हैं। तो सबसे पहले तो वर्टिकल Forces को बैलेंस करते हैं। तो वैसे हालांकि किसी ने पूछा नहीं था, तो हमें पता पड़ जाएगा कि normal force भी कितना हो गया आपका, ट्वेंटी न्यूटन हो गया। किसी ने पूछा नहीं था, कोई पूछे तो बता देंगे, ठीक है ना, अभी उसकी जरूरत भी नहीं है। और अब आते हैं अपन हॉरिजॉन्टल Forces को बैलेंस करते हैं। तो हॉरिजॉन्टल Forces को जब अपन बैलेंस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा कि हमारा जो टेंशन force है वो खुद किसके इक्वल है, के मल्टीप्लाइड बाय एक्स के इक्वल है। ये जो टेंशन force है ये किसको बैलेंस कर रहे हैं, के एक्स को बैलेंस कर रहे हैं। खत्म हो गया क्वेश्चन। टेंशन force हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं दस न्यूटन, के हमें दे रखा है टू फिफ्टी और एक्स हमें निकालना है। तो एक्स हो जाएगा हमारा वन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव, कितना, वन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव। और जब इसको तुम सॉल्व करोगे वन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव को, तो जो भी आंसर आएगा वो आप लिख सकते हो। ये तो आया है किसके अंदर, मीटर्स के अंदर आया। अगर आप इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा <clears throat> वन divided by twenty five multiplied by hundred centimetres. तो ट्वेंटी फाइव से फोर टाइम्स चला गया, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपकी फोर सेंटीमीटर। चार सेंटीमीटर का स्ट्रेच डेवलप हो जाएगा स्प्रिंग के अंदर। इस तरीके से आप देखो, समझो इस चीज को। मैं ये नहीं कह रहा कि हमने कोई बहुत तोड़ फोड़ चीजें पढ़ ली आज, लेकिन जो आज हमने पढ़ लिया ना वो सच में तुम्हें तोड़ फोड़ के लायक बना देगा अगर तुम इसको फील करना सीख जाओगे। मैं आज का जो लेक्चर है ना उसको इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट लेक्चर बता रहा हूं, और उसका कुछ ना कुछ कारण है। कारण क्या है, आपके अंदर का डर निकल रहा होगा आज कि यार ये इंसान तो किसी भी सिचुएशन के अंदर अपने ही कुछ स्टेप्स हमें बताता है और वही स्टेप्स एक्चुअल में फॉलो करता है, और की तरह नहीं कि सवाल के बाद में कोई दूसरा सवाल आ गया तो अपनी अप्रोच भी चेंज कर ली, अंधेरे में तीर मारने लगे। नहीं, स्टेप बाय स्टेप अप्रोच है, just apply it, you will see you will always get results. ठीक है, तो ऐसे आपको सिचुएशंस जो हैं वो दिए जा सकते हैं। अभी महसूस करो, अभी अपन सिर्फ वही सिचुएशंस ले रहे हैं जिनके अंदर इक्विलिब्रियम बन रहा है। सर इक्विलिब्रियम ना बने तब क्या करेंगे, वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, बट पहले इक्विलिब्रियम वाली सिचुएशन को फेस करना सीख लो, अच्छे से सॉल्व करना सीख लो। ठीक है, अपन एक और क्वेश्चन लेते हैं और उसके माध्यम से मैं आपको एक और चीज सिखाने की कोशिश करता हूं, एक और चीज मैं सिखाने की कोशिश करता हूं, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। ठीक है, ऐसे आपको दे रखा है, ऐसे आपको दे रखा है कि यहां पर एक रस्सी बंधी हुई है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, ऐसे एक रस्सी बंधी हुई है ऐसे, ठीक है। तो एक रस्सी आपने इधर बाँध रखी है, एक रस्सी आपने इधर बाँध रखी है, और जो इक्विलिब्रियम की सिचुएशन बन रही है ना, उसमें कुछ ऐसा डायग्राम बन रहा है। यहां पर जो force आपको बनता हुआ नजर आ रहा है ना, वो आपको बनता हुआ नजर आ रहा है 53 डिग्री का, सॉरी एंगल बनता हुआ नजर आ रहा है आपको, ठीक है। आपको ये बताना है, आपको ये बताना है, मैं इन तीनों का नाम भी रख देता हूं। इस पॉइंट का नाम रख दिया मैंने ओ, इस पॉइंट का नाम रख दिया मैंने ए, इस पॉइंट का नाम रख दिया मैंने बी, और इस पॉइंट का नाम रख दिया मैंने सी। तो आपको ये बताना है कि find, find tension force in string OA, OB and OC। ये आपको फाइंड आउट करना है कि इन तीनों स्ट्रिंग्स के अंदर कितना टेंशन force डेवलप होगा इन दिस इक्विलिब्रियम कंडीशन। ये इक्विलिब्रियम की कंडीशन बन रही है, ठीक। तो क्या करेंगे, क्या करेंगे? सबसे पहले हम सर एक काम करते हैं, यहां पर ये देखते हैं Forces कौन-कौन से लग रहे हैं। तो हमने देखा कि इसके ऊपर एक force लग रहा है, कितना force लग रहा है? तो वेट जो है वो इसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, कितना? 50 न्यूटन। और क्योंकि ये रस्सी से बंधा हुआ है तो इस एंड पर, ये वाला जो एंड है, यहां पर आपको टेंशन force भी डेवलप होता हुआ नजर आएगा, कितना? टी वन, ठीक है, या टी ओ सी लिख सकते हो इसको, ओ सी के अंदर जो टेंशन force डेवलप होगा, ठीक। अच्छा, इस एंड पर आपने ऊपर की तो तरफ बनाया टेंशन, मैंने बताया था टेंशन force हमेशा दोनों एंड्स पर इनवर्ड्स लगता है, तो इस वाले एंड पर टेंशन force कैसे लगेगा? इस वाले एंड पर टेंशन force नीचे की डायरेक्शन में लगेगा, क्योंकि रस्सी आइडियल है तो इसकी वैल्यू भी सेम होगी, उसको भी मैंने टी ओ सी लिखा है, ठीक है। ऐसे ही ये जो रस्सी है ये भी दोनों एंड्स पर बंधी हुई है, तो इसके भी इस एंड पर एक force प्रोड्यूस होगा जिसको मैंने लिख दिया टी ओ ए। और ऐसे ही ये वाली जो रस्सी है ये भी दोनों एंड्स पर बंधी हुई है, तो इसके भी इस वाले एंड पर एक force डेवलप होगा जिसको मैंने लिख दिया टी ओ बी लिख दिया।
ऐसे इस पॉइंट पर तीन टेंशंस लग रही हैं और फिर भी ये पॉइंट इक्विलिब्रियम में <clears throat> फिर भी ये वाला पॉइंट जो है वो इक्विलिब्रियम में, राइट। तो अपन क्या करते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इसका मेथड नंबर वन। हालांकि दोनों मेथड्स जो हैं वो सेम टाइम लेते हैं, बट किसी को कोई मेथड अच्छा लगता है और किसी को कोई मेथड अच्छा लगता है, ठीक है ना। सबसे पहले तो मैं अपना ओरिजिनल मेथड बताता हूं जो मैं आपको अभी तक सिखाते आ रहा हूं कि तुम्हें क्या करना है। जैसे ही तुम्हें पता पड़े कि पॉइंट या ब्लॉक या ऑब्जेक्ट इक्विलिब्रियम में है, तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें शांति से उसके ऊपर लगने वाले सारे Forces को बैलेंस करना है in any two mutually perpendicular directions, that's it, ठीक है। तो तुमने यहां पर यही किया कि तुमने एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन चूज कर ली, एक वर्टिकल डायरेक्शन चूज कर ली, और ये तुम्हारी मनचाही डायरेक्शंस बन गई। जो force है ऑलरेडी ठीक है, जो नहीं है उसको आप कंपोनेंट्स में डिवाइड कर लेना, और आपने Forces को बैलेंस कर दिया। तो यहां पर आपने यही किया, यहां पर आपने यही किया, एक आपने हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन चूज कर ली और एक आपने वर्टिकल डायरेक्शन चूज कर ली। अब आपने देखा कि ये वाला टेंशन force ऑलरेडी वर्टिकल है, कोई कंपोनेंट्स में डिवाइड करने की आवश्यकता नहीं है। ये वाला tension force already horizontal direction में है, कोई कंपोनेंट्स में डिवाइड करने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ इस वाले force को, क्योंकि ये हमारी मनचाही डायरेक्शंस में नहीं है, हमें कंपोनेंट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। अगर ये 53 डिग्री है तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, 53 डिग्री हो जाएगा। और अगर ये 53 है तो ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका T O B cos 53 degree, और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका T O B sine 53 degree. और अब तुम क्या कर सकते हो, बैलेंस कर सकते हो Forces को, क्योंकि यहां पर बात हो रही है इक्विलिब्रियम की, क्योंकि यहां पर बात हो रही है किसकी, इक्विलिब्रियम की। इसका मतलब यहां पर law of inertia use होगा। क्या यूज होगा, law of inertia. इसका मतलब हमें Forces को क्या करना है, बैलेंस करना है, और Forces को हम कोई सी भी दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में बैलेंस कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर बैलेंस करेंगे और फिर हम हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर बैलेंस करेंगे, ठीक है। चलो वर्टिकल डायरेक्शन में बैलेंस करते हैं। तो ऊपर की तरफ तो है ये वाला force और नीचे की तरफ है ये वाला force. तो आप लिख सकते हो कि टी ओ सी जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, T O B sine 53 के इक्वल हो जाएगा। और साइन 53 जो होता है वो किसके इक्वल होता है, फोर बाय फाइव के इक्वल होता है। तो 4 times T O B divided by 5 के इक्वल हो जाएगा। एक तो चीज़ हमें ये मिल गई। और इधर हॉरिजॉन्टल Forces को जब हमने बैलेंस किया तो हमें क्या मिला, हमें मिला कि टी ओ ए जो है ये बैलेंस हो जाएगा किससे, T O B cos 53 degree से बैलेंस हो जाएगा। Cos 53 is nothing but 3 divided by 5। तो यहाँ से हमें मिल गया कि टी ओ ए जो है वो हो जाएगा आपका T O B multiplied by 3 divided by 5। अभी भी सर सॉल्व तो नहीं हुआ, तो इस ब्लॉक के ऊपर भी तो Forces को हम बैलेंस कर सकते हैं, ये भी तो आपका इक्विलिब्रियम में है। तो इसके ऊपर दो force लग रहे हैं, 50 न्यूटन लग रहा है नीचे और टी ओ सी लग रहा है ऊपर। तो फाइनली हमें टी ओ सी पता चल गया खुद कितना हो जाएगा बैलेंस करने पर, 50 न्यूटन हो जाएगा। इन दोनों को बैलेंस करेंगे तो डायरेक्ट कर सकते हो। और जैसे ही आपको टी ओ सी पता चला वही टी ओ सी यहाँ पर लग रहा है, तो टी ओ सी की जगह आप क्या रख सकते हो, 50 न्यूटन रख सकते हो। तो आपने रखा 50, ठीक है, multiplied by 5 divided by 4, तो ये तो हो जाएगा आपका टी ओ बी, ठीक है। 5 को आपने उधर भेज दिया, 4 को नीचे भेज दिया और टी ओ सी की वैल्यू आपने कितनी रख दी, 50 रख दी। तो टी ओ बी की वैल्यू आपके पास में आ गई, कितनी आ जाएगी, एक बार के लिए सॉल्व नहीं करते हैं इसको, ऐसे ही लिख देते हैं। तो टी ओ बी हो जाएगा आपका 250 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन। इसको आप सॉल्व करते रहना, ठीक है ना, इतना हो जाएगा आपका टी ओ बी। और एक बार अगर आपके पास में टी ओ बी आ गया तो वो आप यहाँ पर रख सकते हो। तो टी ओ ए कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा T O B that is 250 divided by 4 multiplied by 3 upon 5। 5 से कैंसिल आउट हो गया 25 बार, सॉरी 50 बार, मैंने गलत कर दिया अभी, छोटी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती, सब कुछ गड़बड़ हो जाता। तो ये हो जाएगा 50 बार, ठीक है। और ये आ जाएगा आपका 150 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन। अब इसको आप फर्दर आगे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो तीनों की वैल्यू आ गई हमारे पास में। हमारे पास में टी ओ ए आ गया, कितना आया 150 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन, इसको आप आगे सॉल्व कर सकते हो। हमारे पास में टी ओ बी आ गया 250 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन, और हमारे पास में टी ओ सी आ गया दैट इज 50 न्यूटन। खत्म। तो ये तो हो गया आपका मेथड नंबर 1, ठीक है, ये हो गया आपका मेथड नंबर 1। बड़ी आसानी से आप इस मेथड को अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक और मेथड है जिसको आप अप्लाई कर सकते हो, इसको बोला जाता है लामीज थ्योरम। तो this is known as method number 2, this is known as method number 2, second method है हमारा।
क्या बोलते हैं अपन इसको? इसको अपन बोलते हैं लामीज थ्योरम, लामीज थ्योरम बोलते हैं इसको। और ये हमेशा किसके लिए काम करती है? Three coplanar forces in equilibrium. किसके लिए काम करती है ये? ये काम करती है three coplanar forces in equilibrium. जब भी आपको कोई ऐसी सिचुएशन बनती हुई नजर आए तो आप लामीज थ्योरम का डायरेक्ट यूज कर सकते हो। कोई से भी तीन Forces हो सकते हैं। मान लो ये आपका पहला force है F1, ठीक है, ये आपका दूसरा force है F2 और ये आपका तीसरा force है F3, ठीक है। और ये तीनों कहा गया है एक ही प्लेन में है, दिख भी रहे हैं, एक ही प्लेन में ड्रॉ किया है और तीनों इक्विलिब्रियम में है। तो अब हमें बस केवल और केवल ये एंगल चाहिए होता है। तो इसका नाम रख दिया मैंने थीटा थ्री, इसका नाम रख दिया मैंने थीटा टू और इसका नाम रख दिया मैंने थीटा वन। तो लामीज थ्योरम क्या कहती है कि आप force को उसके सामने वाला जो एंगल है उसके साइन से डिवाइड कर दो। तो आपने F1 को डिवाइड कर दिया किससे? साइन ऑफ थीटा वन, क्योंकि थीटा वन इसके सामने वाला कौन है। F2 को आपने डिवाइड कर दिया साइन ऑफ थीटा टू से, इसके सामने वाला एंगल, और F3 को आपने डिवाइड कर दिया साइन ऑफ थीटा थ्री से, इसके सामने। तो ये जो रेशियो है ये हमेशा क्या रहेगा? ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो, डायरेक्ट Forces की वैल्यू निकाल सकते हो if you know these three angles. अगर आप ये तीनों एंगल्स जानते हो तो आप डायरेक्ट Forces की वैल्यू निकाल सकते हो। तो जैसे यहां पर अगर अपन लामीज थ्योरम अप्लाई करते, ठीक है, तो हमारी सिचुएशन ऐसी बन रही है। हमारी सिचुएशन कैसी बन रही है? ऐसी बन रही है कि एक force है इधर की तरफ, दैट इज टी ओ बी, और ये हॉरिजॉन्टल के साथ में कितना एंगल बना रहे हैं? 53 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। एक force है नीचे की तरफ, दैट इज टी ओ सी, और ये हम पहले ही पता लगा चुके हैं 50 न्यूटन है। और एक force है इस तरफ, इसका नाम रखा है हमने टी ओ ए, ठीक है। तो अब अपन यहां पर लामीज थ्योरम अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले अपन कौन सा वाला force लेते हैं? ये वाला force लेते हैं। तो हमने लिया टी ओ बी, और इसके सामने हमने देखा एंगल कितना बन रहा है, 90 डिग्री का बन रहा है। तो इसके नीचे हमने लिख दिया साइन ऑफ 90 डिग्री। फिर ये वाला force उठाते हैं टी ओ ए, और इसके सामने कितना एंगल बन रहा है, 90 तो है ही है, साथ ही साथ में 53 है, तो हमने लिख दिया साइन 90 प्लस 53, ये लिख दिया हमने, ये इसके सामने वाला एंगल बन रहा है टोटल। और फिर हमने उठाया टी ओ सी, और इसके सामने कितना एंगल बन रहा है, तो देखो ये वाला जो एंगल है ये हो जाएगा आपका 37 डिग्री, या आप 180 में से 53 माइनस कर सकते हो, तो 90 प्लस 37 कर लो या 180 में से 53 माइनस कर लो। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो साइन, साइन 180 माइनस 53 लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो, या 90 प्लस 53 भी लिख सकते थे। तो ये हमारी एक इक्वेशन आ गई, बस अब हमें इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले इसकी वैल्यू निकालते हैं। देखो साइन 90 तो 1 होता है, ठीक है, तो अपन इसको और इसको पकड़ते हैं, सबसे पहले इसको और इसको पकड़ते हैं, ठीक है। तो यहां से हमें क्या मिलेगा, यहां से हमें मिलेगा T O B is equal to sine 90 तो हो गया 1, टी ओ सी की जगह अपन क्या रख सकते हैं, 50 न्यूटन रख सकते हैं, डिवाइडेड बाय साइन 180 माइनस 53। हम सेकंड क्वाड्रेंट में हैं, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, और 180 को और माइनस को आप हटा सकते हो, तो सिर्फ क्या रह गया आपका साइन 53 रह गया। साइन 53 का मतलब क्या हो गया, 4 डिवाइडेड बाय 5, 5 चला जाएगा ऊपर, तो ये आ जाएगा 250 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन। यही आ रहा था हमारा आंसर, यही आ रहा था हमारा आंसर। और ऐसे ही आप क्या है, इन दोनों को पकड़ लो, इन दोनों को पकड़ लो, यहां से आप देखो आपका आंसर कितना आएगा। तो टी ओ ए ये आपको निकालना है, साइन 90 प्लस 53, इसको आप ट्रिग्नोमेट्री के अंदर पढ़ा था, कॉस 53 लिख सकते हो, ठीक है, कॉस 53 या 90 प्लस 53 करोगे उसको 180 की फॉर्मेट में लिखोगे तो साइन 37 लिख सकते हो, जैसा आप चाहो, ठीक है। आई होप इतना तो आता होगा, बेसिक है सबको, ठीक है। और इधर आ जाएगा आपका T O C that is nothing but 50, और नीचे आ जाएगा साइन 53 जिसकी वैल्यू हो जाएगी 4 डिवाइडेड बाय 5। कॉस 53 की वैल्यू कितनी होती है, तो टी ओ ए आ जाएगा आपका 50, 5 चला गया ऊपर, 4 रह गया नीचे, मल्टीप्लाइड बाय कॉस 53 भी उधर चला जाएगा, उसकी वैल्यू होती है 3 डिवाइडेड बाय 5, 5 से 5 चला गया तो ये आ जाएगा 150 डिवाइडेड बाय 4 न्यूटन। तो इस मेथड से भी जो लामीज थ्योरम है उससे भी आप तीन कोप्लेनर Forces के इक्विलिब्रियम को क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। हालांकि आपको मैंने दोनों मेथड बताए हैं, मतलब बच्चों को ऐसा लगता है कि यार सर देखो कोचिंग के अंदर तो शॉर्टकट बताया जाता है, लामीज थ्योरम बताया जाता है जो कि एनसीईआरटी में तो गिवन ही नहीं है, और ये लामीज थ्योरम से शायद सिलेक्शन होता होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा। मैंने आपको हैंड इन हैंड दोनों मेथड्स बताए हैं और आप कंपेयर कर सकते हो कि दोनों में से कोई सा भी आप अप्लाई कर सकते हो। बेटर जिसके अंदर आपकी अंडरस्टैंडिंग है, बेटर जिसके आपने प्रैक्टिस कर रखी है, उसको अप्लाई करो। और बेटर है कि आप दोनों को सीखो ना, किसने कहा एक ही मेथड सीखना है। एक बहुत ज़्यादा फंडामेंटल है और एक थोड़ा सा शॉर्टकट टाइप का है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा equilibrium of three forces coplanar जो है, ठीक है। ये तो आपको पता ही है ना, मैंने वेक्टर वाले उस चैप्टर में करवाया था कि अगर आपके Forces इक्वल ना हो तो कोप्लेनर Forces को इक्विलिब्रियम में आने के लिए कम से कम तीन Forces की जरूरत होती है। हमने क्वेश्चन भी करा था, आपको याद होगा, ठीक है ना। तो ये वो वाली सिचुएशन है जिसको हमने थोड़ा और आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब आज का लेक्चर तो हमें अलाउ नहीं कर रहा कि हम लोग शूडो Forces के बारे में पढ़ें, क्योंकि शूडो Forces जो है वो भी अपने आप में बहुत मज़ेदार टॉपिक है। मतलब एक ऐसा force जो कि सच में एग्जिस्ट नहीं करता, बट फिर भी तुम्हें उसको इक्वेशंस के अंदर यूज़ करना है। उसके बारे में हम पढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, वरना आज का लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। I hope you are enjoying these lectures, मजा आ रहा है आपको इन लेक्चर्स के अंदर। एंड इसी तरीके से पढ़ते चले जाओ, सीखते चले जाओ। कोई भी फीडबैक हो आपका कमेंट्स के अंदर बताओ मुझे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए tata, bye bye, see you all in next class. जय हिंद।